सो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं हेयर Undercoat. जैसा कि आप सभी को पता है हेयर Undercoat क्या होते हैं, जो हमारे हेयर के अंदर जो पिगमेंट होते हैं उन्हें हम हेयर Underlying Pigment कहते हैं, Underlying Pigment कहते हैं। जैसे कि आप सभी को पता है आठ नंबर के जो हेयर होता है उसके अंदर येलो यानी कि गोल्ड के पिगमेंट होते हैं, छः नंबर के ऑरेंज का पिगमेंट होता है। ठीक है गाइस, और हमारा जो आज का टॉपिक है वो टॉपिक है कौन सा Underlying Pigment को करे Target. समझ रहे हो क्वेश्चन? सो गाइस, काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि हम जब, आप सभी को पता है जब हम हेयर कलर करते हैं ना, तब हमें इन Undercoat को Target करते हुए हेयर कलर को डिज़ायर शेड को अचीव करना पड़ता है। ठीक है गाइस, जैसे कि आप मान लीजिए हमें गोल्ड कलर चाहिए तो कहीं ना कहीं जब हम हेयर को Undercoat निकालते हैं ना, उसमें कॉपर यानी कि ऑरेंज की टोन आ जाती है। हम ऑरेंज को न्यूट्रलाइज करते हुए गोल्ड कलर को लाते हैं, तो हमें Target क्या करना होता है, Underlying Pigment को। तो हमें कंफ्यूज रहती है कि कौन से अंडरलाइंग, Underlying Pigment को Target करें। एक बार मैं आपको फिर समझा देता हूँ। मान लीजिए आपको फोर नंबर के हेयर से छः नंबर के हेयर तक जाना है, चार नंबर के बाल है मीडियम ब्राउन, आपको डार्क ब्लॉन्ड की तरफ जाना है। चार नंबर का Undercoat तो हो गया हमारा रेड, छः नंबर का Undercoat हो गया हमारा ऑरेंज। अब हम कहीं ना कहीं जब कलर करेंगे तो हमें कंफ्यूज रहती है कि अगर हम चार नंबर के बाल पे डायरेक्ट छः कलर करेंगे, छः नंबर का कलर करेंगे प्लस ट्वेंटी वॉल्यूम में, तो वो हमारा जो कलर छः नंबर का एग्जैक्ट नहीं आएगा, उसमें कहीं ना कहीं कॉपर का टोन दिखेगा। तो हमें Undercoat को किसका दिखा, हमें छः का, ना कि रेड का। रेड का Undercoat हमें नहीं दिखा। तो हमें जब भी कलर करना होता है तो हमें Target करना होता है जिस डिजायर्ड शेड के लेवल पे जा रहे हैं, जिस डेप्थ पे जा रहे हो उस डेप्थ का Undercoat. समझे? नहीं समझे? एक और बार मैं आपको समझाता हूँ। मान लीजिए आपका हेयर जो है फोर नंबर के है और आपकी क्लाइंट का जो डिजायर्ड शेड है वो हैगा आपका एट पॉइंट थ्री कलर। ठीक है, एट पॉइंट थ्री उनका क्या है डिजायर्ड शेड हो गया। ये कौन सा कलर होता है हमारा, गोल्डन लाइट ब्लॉन्ड। अब हमें इस हेयर को अचीव करने के लिए हेयर पे प्री लाइटनिंग करने पड़ेगी। ठीक है गाइस, जब हमने चार नंबर के हेयर पे प्री लाइट करी, हमें प्री लाइट करनी है एट लेवल की, लेकिन एट लेवल की आपने प्री लाइट तो कर दिया है, लेकिन इसका जो Undercoat आया है वो आपका क्या आया है, येलो। ये देखिए गोल्ड, एट नंबर का Undercoat होता है गोल्ड। ठीक है गाइस, अब उनको गोल्ड कलर का जो Undercoat आया है ये काफ़ी ज़्यादा येलो होगा। अब इस पर आप डिपॉजिट करोगे एट पॉइंट थ्री ट्वेंटी वॉल्यूम में, तो आपका जो कलर आएगा वो आपका काफ़ी ज़्यादा वार्म आएगा, क्योंकि आपको जो फॉर्मूला है मैं आपको बता देता हूँ, जब आप वार्म कलर पे वार्म कलर करते हो तो आपका जो रिजल्ट आता है वो आता है डबल वार्म। तो क्लाइंट ने तो एट पॉइंट डबल थ्री तो मांगा नहीं था डबल वार्म, उसने तो सिर्फ सिंगल वार्म मांगा है। तो हमने क्या करना है, इनको सिंगल वार्म देना है। ठीक है गाइस, एट पॉइंट थ्री हमें डिपॉजिट नहीं करना है। अगर कलर इतना आसान होता, क्लाइंट को आप शेड कार्ड दिखाते हो, एट पॉइंट थ्री लिखा होता है, वो उस पर सिलेक्ट करते हैं कि एट पॉइंट थ्री चाहिए, तो आप उसमें डेवलपर में मिला के हर कोई कर देता। हमें यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, Undercoat को न्यूट्रलाइज करते हुए जाना पड़ेगा। Undercoat क्या आया था हमारा, येलो का। ठीक है गाइस, येलो का Undercoat आया था, तो हम, हम इसको न्यूट्रलाइज करेंगे। अब आप क्वेश्चन को समझना, कौन सा अंडरलाइंग यानी कि Undercoat पिगमेंट को Target करें। आप यहाँ पे कौन से Undercoat को Target कर रहे हो, जो उसका बेस कलर था नेचुरल वो वाला, या जो उसका डिज़ायर शेड है उसके Undercoat का वो वाला। जो उसका डिज़ायर शेड है उसकी डेप्थ का Undercoat कर रहे हो ना, तो हमेशा आपको याद रखना है डिज़ायर शेड का Undercoat को आपको Target करते हुए डिज़ायर शेड लानी है। तो येलो को कैसे हम न्यूट्रलाइज करेंगे, हम कलर करेंगे गाइस एट पॉइंट थ्री टू। ठीक है गाइस, एट पॉइंट थ्री टू आप कलर करेंगे। जो पॉइंट टू है गाइस ये होता है हमारा वॉयलेट, जो आपके न्यूट्रलाइज करेगा आठ का जो Undercoat है, आठ लेवल का जो Undercoat है उसको। आप गाइस एट पॉइंट टू थ्री भी कर सकते हो, लेकिन इसमें जो वार्म टोन है वो थोड़ी कम आएगी, तो इसलिए आपको eight point three two colour use करना हैगा। तो गाइस आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा। Undercoat के ऊपर मैंने और भी ज़्यादा वीडियो बनाई हुई है। एक एग्जांपल मैं आपको और दे देता हूँ।
क्लाइंट के बाल तीन नंबर के हैं और उनको जो कलर चाहिए वो चाहिए सेवन पॉइंट थ्री। ठीक है गाइस, गोल्डन मीडियम ब्लॉन्ड। तो गाइस आपको प्री लाइट करनी है। प्री लाइट आपको कितने लेवल तक करनी है? प्री लाइट आपको सेवन लेवल की ही करनी है। सेवन लेवल पर आपका जो Undercoat है वो कौन सा अचीव होता है? येलो ऑरेंज। सेवन नंबर का Undercoat जो होगा आपका येलो ऑरेंज हो जाएगा। तीन नंबर का Undercoat, तीन नंबर का हेयर जो है उनका वो बी फोर है, यानी कि जो हमारे पास क्लाइंट आई है तीन नंबर का हेयर है। अब इसका Undercoat तीन नंबर का रेड होता है, तीन नंबर का रेड होता है, रेड ब्राउन, रेड बोला जाता है इसको, मैट्रिक्स में ब्राउन बोला जाता है, रेड ब्राउन रेड है। अब हम बिल्कुल भी इग्नोर कर रहे हैं, बिल्कुल इग्नोर कर रहे हैं रेड को, इसके Undercoat को। हमेशा हमें Target करना होता है जो हम कलर कर रहे हैं उसके Undercoat को। हम क्या करेंगे, सात का Undercoat तक प्रीलाइट करेंगे, येलो ऑरेंज तक। क्लाइंट को कलर कौन सा चाहिए, सेवन पॉइंट थ्री। अगर हम सेवन पॉइंट थ्री ट्वेंटी वॉल्यूम में मिक्स करके लगा देंगे तो कहीं ना कहीं ऑरेंज की रिफ्लेक्शन आएगी। तो अब हम इस Undercoat को न्यूट्रलाइज करेंगे और अपनी डिजायर शेड को पाएंगे। तो गाइस हम क्या करेंगे, सेवन पॉइंट थ्री वन का ट्यूब लेंगे ट्वेंटी वॉल्यूम में, तब जाके हमें एक अच्छी डिजायर शेड सेवन पॉइंट थ्री की मिलेगी। पॉइंट वन क्या होता है हमारा, ब्लू, यानी कि एस, जो न्यूट्रलाइज करेगा इस कॉपर टोन को। ठीक है गाइस, ये इस कॉपर टोन को न्यूट्रलाइज करेगा, तब जाके हमारे एक सेवन पॉइंट थ्री की एग्जैक्ट शेड आएगी। So guys I hope guys आपको अच्छे समझ आ गया होगा। इसी तरीके से अगर Undercoat Underlying pigment को आपको अच्छी तरीके से डीपली एकदम समझना है तो इसी तरीके की मैं वीडियो लाता रहूँगा। अगर आपको इसी तरीके की वीडियो चाहिए तो वीडियो को लाइक कर देना गाइस, और कमेंट में मुझे बता देना कि आपको अगर इसी टाइप की वीडियो चाहिए तो। और गाइस मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको कितना समझ आया है, वरना मैं आपको और भी इस तरीके की वीडियो लाकर दूंगा। तो गाइस मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में। Okay, take care, bye bye.